जहां पर यूपी सरकार की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है। आइए आपको दिखाते हैं।
हमारा रिकवरी का प्रतिशत अब इकसठ प्रतिशत से भी अधिक हो गया है, इकसठ दशमलव एक शून्य प्रतिशत। कोरोना वायरस के संक्रमित मरीजों में से कुल चार सौ सत्रह की अभी तक मृत्यु हुई है। इस समय आइसोलेशन वार्ड्स में पाँच हज़ार इक्यासी लोगों को रखा गया है और उनका उपचार किया जा रहा है। फैसिलिटी क्वारंटाइन में इस समय सात हज़ार चार सौ छत्तीस लोग रखे गए हैं, जिनके सैंपल लेकर के उनकी जांच की जा रही है। फैसिलिटी क्वारंटाइन में हम जो पॉजिटिव केसेस आते हैं उनके कॉन्टैक्ट्स को और जो कंटेनमेंट एक्सरसाइज में जो हम एक्टिव सर्वेलेंस करते हैं उसमें जो लक्षण लक्षणात्मक लोग पाए जाते हैं उनको, वैसे लोगों को लाते हैं, फिर उनकी जांच करवाते हैं। जांच करवाने के पश्चात अगर वो संक्रमित पाए जाते हैं तो उन्हें हम L one, L two, L three के विभिन्न चिकित्सालयों में उनकी स्थिति के हिसाब से भर्ती कर उनका इलाज करते हैं, अन्यथा उन्हें समय अवधि पूरी होने पर उनको वापस घर भेज देते हैं। कल प्रदेश में तेरह हज़ार तीन सौ अट्ठासी सैंपल्स की जांच की गई और अब तक प्रदेश में चार लाख छियासठ हजार इक्यासी सैंपल्स की जांच की जा चुकी है। पूल सैंपलिंग के अंतर्गत पाँच पाँच सैंपल के एक हज़ार दो सौ सैंतीस पूल लगाए गए, जिसमें से दो सौ एक में पॉजिटिविटी देखी गई और दस दस सैंपल के अंठानवे पूल लगाए गए, जिनमें बीस में पॉजिटिविटी देखी गई। आरोग्य सेतु ऐप का लगातार उपयोग प्रदेश के द्वारा किया जा रहा है और इस क्रम में अब तक हम अपने स्टेट के मुख्यालय से, हेडक्वार्टर से इक्यासी हज़ार तीन सौ उनतालीस लोगों को फ़ोन कॉल्स कर चुके हैं, जिन्हें आरोग्य सेतु ऐप से अलर्ट जनरेट हुआ है। बाकी लोग जिन्हें अलर्ट जनरेट हुए हैं उनको फ़ोन करने का कार्य लगातार चल रहा है। जिनको अलर्ट जनरेट होता है उनको हम जनपदों के साथ भी वो सूचना शेयर करते हैं ताकि वो जनपदों से भी इनसे कांटेक्ट कर सकें। इसके अतिरिक्त हम हेडक्वार्टर से भी लगातार ये काम करते रहते हैं। आशा वर्कर्स निरंतर जो प्रवासी कामगार गांवों में लौटे हैं, और आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में बहुत बड़ी संख्या में प्रवासी कामगार लौटे हैं। देश में किसी राज्य में इतनी अधिक संख्या में जहां तीस लाख से अधिक लोग वापस आए हों और किसी राज्य में इतनी बड़ी संख्या में प्रवासी कामगार लौटकर नहीं आए हैं, लेकिन उन्हें बहुत ही सुव्यवस्थित तरीके से उन्हें घर भेजा गया है और घर पर वो जो उनकी क्वारंटाइन की अवधि है उसका वो पालन कर रहे हैं और आशा वर्कर्स उनके घर जा करके उनका हालचाल पूछ रही हैं। अगर किसी में लक्षण दिखाई पड़ रहे हैं उसकी सूचना वो उपलब्ध करा रही हैं और उस सूचना के आधार पर लोगों की जांच करवाई जा रही है और अगर किसी में संक्रमण पाया जा रहा है तो उन्हें अस्पतालों में भर्ती करके उनकी चिकित्सा का समुचित प्रबंध किया जा रहा है। आशा वर्कर्स के द्वारा अब तक सोलह लाख छियालीस हजार तीन सौ बारह sixteen lakhs forty six thousand three hundred twelve प्रवासी कामगारों का सर्वेक्षण किया जा चुका है, जिनमें से एक हज़ार चार सौ पचपन में उन्हें कोई न कोई लक्षण मिला।
तो आप यहाँ यूपी सरकार की प्रेस कॉन्फ्रेंस को देख रहे थे। बता दें आपको Uttar Pradesh में जो आंकड़े हैं कोरोना पॉजिटिव के वो तेरह हजार के पार हो चुके हैं।
जो बनाई गई थी और जिन पर लगातार यहाँ से उनसे संपर्क किया गया, फ़ोन से उनसे बातचीत की गई, चाहे वो हमारे ग्राम प्रधान हों, चाहे सभासद हों, चाहे और सदस्य हों ग्राम निगरानी समितियों के, मोहल्ला निगरानी समितियों के। उसका ये परिणाम रहा है कि जो होम क्वारंटाइन था उसका बहुत अच्छे तरीके से पालन हुआ है और उसके फलस्वरूप हमने देखा कि गांव में जब हम लोगों ने सैंपलिंग करवाया तो हमने ये पाया कि दूसरे जो सदस्य हैं गांव के, जो लोग पहले से वहां रह रहे थे, उनके मध्य संक्रमण नहीं फैला। तो ये जो हमारे प्रवासी कामगार लौटे, उन्होंने अपने सामाजिक दायित्व का भली भांति उन्होंने उसका निर्वहन किया और उसके लिए हम उनका धन्यवाद करते हैं। और हम सभी लोगों से, प्रदेश के हर एक नागरिक से ये अनुरोध करते हैं कि अगर उन्हें संक्रमण हुआ या अगर उन्हें कहीं वो बाहर से यात्रा करके आए, उन्हें क्वारंटाइन में जाने के लिए निर्देशित किया गया है, तो उसका वो अपने एक सामाजिक दायित्व को समझते हुए उसका वो पालन करें, जिससे आप अपने आस पड़ोस के अपने मित्र साथियों को संक्रमण से बचा सकेंगे। घर में भी जब आप होम क्वारंटाइन का पालन करते हैं तो आपको अपने बुजुर्गों को, गर्भवती महिलाओं को, बच्चों को और जो लोग पहले से बीमार हैं, जिन्हें किसी प्रकार की पहले से कोई बीमारी है, डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, कोई किडनी की बीमारी है या लीवर की बीमारी है, ऐसे लोग जिनके बारे में जानकारी है हमें कि वो पहले से किसी बीमारी से जटिलताएं आई, जो भी इस कोरोना वायरस के संक्रमित लोगों में से जिन लोगों की मृत्यु हुई, उसमें देखा गया कि अस्सी से पचासी प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिनमें पहले से कोई ना कोई बीमारी है। तो जो लोग जिनमें कोमॉर्बिडिटी होती है उनमें जटिलता का खतरा ज़्यादा होता है। इसलिए हम सबों की ये सामाजिक जिम्मेदारी है कि हम ऐसे लोगों से जिन्हें कोई बीमारी हो या जो लोग बुजुर्ग हैं या छोटे बच्चे हैं या गर्भवती महिलाएं हैं, इनसे हम दूरी बना के रखें।
सर्वेलेंस का कार्य हमारा निरंतर चल रहा है और अब तक हम सत्रह हज़ार छः सौ पंचानवे इलाकों में, जिसमें पाँच हज़ार छः सौ बीस हॉटस्पॉट के कंटेनमेंट एरियाज़ हैं और बारह हज़ार पचहत्तर नॉन हॉटस्पॉट एरियाज़ हैं, उनमें सर्वेलेंस का कार्य किया गया है। अब तक एक लाख इक्कीस हज़ार सात सौ छियालीस टीम दिवस के माध्यम से बिरानवे लाख नौ हज़ार छः सौ अस्सी घरों का सर्वेलेंस किया गया, जिसमें चार करोड़ उनहत्तर लाख तिरपन हज़ार दो सौ अंठावन लोग रहते हैं। तो बहुत ही बड़े पैमाने पर सर्वेलेंस का कार्य हुआ है और यह कार्य निरंतर जारी है। अंठावन लोग रहते हैं, तो बहुत ही बड़े पैमाने पर सर्वेलेंस का कार्य हुआ है और यह कार्य निरंतर जारी है। और हमारा ये प्रयास है कि हम लोगों को जागरूक करके, जनता को इस बीमारी के बारे में बता करके, सावधान रहने के लिए उनको समझा करके इस संक्रमण को लोगों से हम दूर रखें, अपने प्रदेश में हम नियंत्रित रखें। क्योंकि ये एक संक्रामक बीमारी है तो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में जाती है। इस ये बीमारी जो है ये मलेरिया, चिकनगुनिया चिकनगुनिया डेंगू से अलग प्रकृति की बीमारी है। मलेरिया वगैरह में मच्छर के काटने से बीमारी होती है। अगर कोई व्यक्ति संक्रमित है, उसको मच्छर काटता है, फिर दूसरे को काटता है तो उससे बीमारी होती है, या मच्छर जो है उस उस विषाणु को कैरी करता है, उससे बीमारी होती है। ये बीमारी मनुष्य ही मनुष्य को ट्रांसफ़र करता है। कोरोना वायरस जो है, इसमें जो संक्रमण का रास्ता है वो मनु एक मनुष्य से दूसरे मनुष्य के पास जाता है। तो इसलिए अगर हम सावधान रहेंगे, क्योंकि उसका कैरियर मनुष्य ही है उस वायरस का, तो अगर मनुष्य सावधान रहे, हर आदमी सावधान रहे कि हमको अपने आप को भी बचाना है और दूसरे को भी बचाना है, तो हम इस संक्रमण की श्रृंखला को तोड़ सकते हैं। संक्रामक बीमारी में संक्रमण की श्रृंखला को तोड़ना सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। अगर एक व्यक्ति से दूसरा व्यक्ति संक्रमित होगा, दूसरे से तीसरा चौथा संक्रमित होगा, लेकिन अगर जो व्यक्ति जिसने दूसरे तीसरे को संक्रमित किया, अगर वो अपने आप को नियंत्रित कर लेता, अगर वो दूसरे तीसरे को संक्रमित नहीं करता है, तो उसके आगे और लोग जो संक्रमित होते हैं वो भी संक्रमित नहीं होंगे। संक्रमण की श्रृंखला वहीं टूट जाती है। इसलिए ये ज़रूरी है कि हम अपने सामाजिक दायित्व को समझें और संक्रमण को, संक्रमण की श्रृंखला को तोड़ने के लिए साबुन पानी से अपने हाथ को हम बार बार धोते रहें, अपने मुंह और नाक और चेहरे को छूने से बचें, अपने हम मुंह और नाक को कवर करके रखें। जब भी सार्वजनिक स्थल पर जाएं, हम मास्क पहने या हम रुमाल, गमछे, दुपट्टे से उसको कवर करें। और किसी से भी जब हम जाएं, किसी कहीं भी जगह, किसी भी जगह जाएं, तो लोगों से हम दो गज की दूरी मेंटेन करें। दो गज की दूरी बचाव के लिए जरूरी।
ये याद रखिए, यही सबसे बड़ा मंत्र है, क्योंकि अगर आप किसी भी अगले व्यक्ति से अगर आप दो गज की दूरी मेंटेन करेंगे तो उससे संक्रमण आप तक नहीं पहुंच पाएगा, क्योंकि संक्रमण मनुष्य से ही दूसरे मनुष्य में जा रहा है। तो अगर हम सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करेंगे तो हमें संक्रमण नहीं आएगा। और इसके अलावा हमें अपने शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाना चाहिए। अगर हम संक्रमित हो भी जाते हैं तो अगर हमारे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता अच्छी है तो हमें उस संक्रमण से कोई नुकसान नहीं होगा और अपनी प्रतिरोधक क्षमता को हम बढ़ा सकते हैं। तुलसी, अदरक, काली मिर्च के काढ़ा को का सेवन करके, नीम की पत्ती का सेवन करके, गिलोय के रस का सेवन करके, अजवाइन के अर्क का सेवन करके, गर्म पानी का सेवन करके, योग, प्राणायाम, व्यायाम करके, इस इन चीज़ों से अपने हम प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा सकते हैं। और अगर हम संक्रमित भी होंगे तो भी हमें कोई परेशानी नहीं होगी, हम बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगे। तो आप सबों से मेरा अनुरोध है कि अपने सामाजिक दायित्व का निर्वहन करें, अपने मुंह और नाक को मास्क से, रुमाल से, दुपट्टे से ढक कर रखें और कहीं भी जाएं तो लोगों से दो गज की दूरी बनाकर रखें।
माननीय मुख्यमंत्री जी ने आज टीम इलेवन की बैठक लोक भवन में ली। माननीय मुख्यमंत्री जी ने बहुत स्पष्ट ये कहा है कि जहां लॉकडाउन का पालन लोगों ने किया वहां अनलॉक का मतलब भी अनुशासन है। अनलॉक भी इस शर्त पर है कि सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन किया जाएगा। अनलॉक भी इस शर्त पर है कि मास्क पहना जाएगा। अनलॉक भी इस शर्त पर है कि भीड़ भाड़ नहीं की जाएगी। अनलॉक भी इस शर्त पर है कि कहीं कोई व्यक्ति थूकेगा नहीं। अनलॉक भी इस शर्त पर है कि जो निर्धारित क्षमता है वाहन में उससे अधिक नहीं बैठेंगे। अनलॉक भी इस शर्त पर है कि रात के नौ बजे से सुबह पाँच बजे तक जो है कर्फ्यू जो है उसका पूरा पालन होगा और लोग उस समय बाहर नहीं निकलेंगे। इस कड़ी में उन्होंने ये आदेश दिया है कि ये जो पूर्ण अनुशासन बनाया जाना है ये बहुत आवश्यक है। कल ही सभी जनपदों की समीक्षा की गई और सभी जनपदों को निर्देश दिए गए कि जहां पे मास्क लगाने के कार्य में अगर ये पाया जाता है कि कम कार्रवाई की गई है या नगण्य कार्रवाई की गई है तो उन जनपदों के जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक से निर्देश दिए गए हैं कि प्रचुर मात्रा में ऐसे लोगों पर कार्रवाई अवश्य करें जो मास्क नहीं पहन रहे हैं, जो सोशल डिस्टेंसिंग नहीं मेंटेन कर रहे हैं, जो किसी कार्यालय या किसी बाजार क्षेत्र में जहां भी है भीड़ इकट्ठा कर दे रहे हैं। तो ऐसे कार्यों पर किसी तरह से भी कोई भी टॉलरेंस नहीं होगा। निर्देश मुख्यमंत्री जी ने दिए हैं। गृह विभाग की ओर से भी हर जिलाधिकारी को उनके द्वारा किए गए लॉकडाउन और उसके बाद अनलॉक की व्यवस्था में जो भी कार्य करने हैं, गाइडलाइंस भारत सरकार की अनुरूप जो गाइडलाइंस आई हैं उसके अनुरूप जो प्रदेश सरकार ने आदेश दिए हैं उनके पालन करने के लिए आज गृह विभाग की तरफ से सभी अधिकारियों को, सभी वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक, सभी सीपीज, सभी जिलाधिकारी और सभी मंडलायुक्त को आदेश दिए गए हैं। कल माननीय मुख्यमंत्री जी ने एक उच्च स्तरीय बैठक की, जिस उच्च स्तरीय बैठक में जो ग्यारह हमारे सेंसिटिव जिले हैं, जो ग्यारह ऐसे जिले हैं जहां पर विशेष रूप से ध्यान आकर्षण की आवश्यकता है, उनके सभी जो नोडल अधिकारी हैं, सीनियर प्रमुख सचिव और सचिव स्तर के अधिकारी हैं, सीनियर एडिशनल डायरेक्टर्स और जॉइंट डायरेक्टर्स स्तर के मेडिकल डिपार्टमेंट के अधिकारी हैं, उनकी बैठक की है। कल जो बैठक मुख्यमंत्री जी ने की उसमें नोडल ऑफिसर्स को भी ऐसे अधिकारियों को लगाया गया है जो अपने कार्य क्षेत्र में कुशल हैं। उसमें गौतम बुद्ध नगर में श्री नरेंद्र भूषण सी ई ओ ग्रेटर नोएडा, गौतम बुद्ध नगर में हेल्थ डिपार्टमेंट की ओर से डॉक्टर जिलेदार रावत आचार्य पीडियाट्रिक सर्जरी के जी एम यू, मेरठ में श्री पी गुरु प्रसाद आयुक्त आबकारी, उनके साथ हेल्थ से doctor Sharad Chandra Acharya cardiology K G M U, Ghaziabad में डॉक्टर सेंथिल पांडियन जो प्रबंध निदेशक हैं विद्युत उत्पादन निगम के और पारेषण निगम के, उनके साथ doctor Anil Chandra Acharya neurology K G M U, Agra के लिए श्री एम देवराज सचिव ऊर्जा, उनके साथ डॉक्टर राहुल जनक सिन्हा अपर आचार्य यूरोलॉजी के जी एम यू, फिरोजाबाद में श्री रंजन कुमार सचिव पी डब्ल्यू डी, उनके साथ डॉक्टर अजय सिंह आचार्य ऑर्थोपेडिक्स के जी एम यू, Kanpur नगर से श्री अनिल के लिए अनिल गर्ग सी ई ओ यूपीसीडा और उनके साथ doctor Abhijit Chandra Acharya surgical gastro surgical gastroenterology K G M U Lucknow, Aligarh के लिए श्री अनुराग यादव सचिव नगर विकास, उनके साथ डॉक्टर संजय धीरज आचार्य एनेस्थेसियोलॉजी S G P G I Lucknow, Moradabad के लिए एस वी एस रंगाराव निबंधक सहकारी समितियां, उनके साथ डॉक्टर अरुण कुमार श्रीवास्तव अपर आचार्य न्यूरोलॉजी न्यूरो सर्जरी विभाग एस जी पी जी आई, बुलंदशहर के लिए श्री अजय चौहान आवास आयुक्त, उनके साथ डॉक्टर नवीन गर्ग आचार्य कार्डियोलॉजी S G P G I Lucknow, Jhansi के लिए श्री विकास गोठलवाल एम डी यू पी जल निगम, उनके साथ डॉक्टर मोहन गुर्जर अपर आचार्य critical care medicine S G P G I, Basti के लिए doctor Rajshekhar M D U P S R T C, उनके साथ डॉक्टर ए के जायसवाल आचार्य न्यूरो सर्जरी S G P G I को भेजा गया है। सभी अधिकारियों को विस्तृत मार्गदर्शन माननीय मुख्यमंत्री जी ने कल दिया। उनको जो टेक्निकल इनपुट्स, जो चिकित्सा विभाग में मेडिकल कॉलेजेस में जो काम देखना है, उनका जो है विशेष रूप से उनको निर्देश दिए गए हैं। जो भी अस्पतालों का मैनेजमेंट है, माइक्रो मैनेजमेंट है, उसकी समीक्षा करने का निर्देश दिया है। अस्पतालों में जो ventilator, oxygen, P P E kits आदि के कंज्यूमेबल्स की व्यवस्था की जानी है, उसका समीक्षा के लिए दिया गया है। Electronic Covid care system support E C C S के उपयोग और उसके इन्फेक्शन प्रिवेंशन के लिए भी निर्देश दिया है। और इसके साथ साथ मेडिकल में स्क्रीनिंग और मेडिकल इन्फेक्शन और प्रिवेंशन कंट्रोल पर भी कैसे रोकथाम की जा सके, ये भी निर्देश दिया गया है। कोविड के रोकथाम के लिए सर्वेलेंस और जांचों का भी समीक्षा करने और उच्च स्तरीय ब्रीफिंग के लिए सभी निर्देश सभी ऐसे सीनियर ऑफिसर्स को दिया गया है। इन अधिकारियों की कल माननीय मुख्यमंत्री जी ने बैठक करते हुए आज ये सभी अधिकारी फील्ड में जाकर अपने जिलों में इंस्पेक्शन करना शुरू कर दिया है। मुख्यमंत्री जी ने कोरोना संक्रमित रोगियों के लिए L one, L two, L three श्रेणी के जो अस्पताल हैं उनको जो है और अधिक मजबूत करने के लिए विशेष रूप से एन सी आर क्षेत्र में, नोएडा में, गाजियाबाद में, मेरठ में, हापुड़ में, बागपत में और बुलंदशहर में इसलिए आगाह किया है कि वहाँ क्रॉस बॉर्डर अगर कहीं इन्फेक्शन आ रहा है तो इन क्षेत्रों में जो हमारे बॉर्डर के क्षेत्र हैं वो उन जिलों में विशेष रूप से जो है L one, L two, L three के बेड्स की और हॉस्पिटल्स की मजबूती से कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। मुख्यमंत्री जी ने ऑक्सीजन की सुचारू उपलब्धता हो, बैकअप भी हो, इस ओर भी आदेश दिया है। मृत्यु दर तभी नियंत्रित हो सकती है जब समय से उपचार हो, समय से ऑक्सीजन की व्यवस्था हो सके। चूँकि ये जो रेस्पिरेटरी सिस्टम्स को पूरा जकड़ लेता है सिस्टम, तो इसमें जो है ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, तो निश्चय ही अगर ऑक्सीजन की व्यवस्था जल्दी हो जाए मरीजों के लिए तो उनकी जान बचाई जा सकती है। इस ओर आज निर्देश दिए गए। माननीय मुख्यमंत्री को जी को बताया गया कि मनरेगा में आज जो है सत्तावन लाख बारह हजार श्रमिक पंचायती राज विभाग के माध्यम से जो है प्रदेश में लागू किए गए हैं। ये जो संख्या है ये है सत्तावन लाख बारह हजार नौ सौ पचान पचहत्तर, five seven one two nine seven five, fifty seven lakhs twelve thousand nine seventy five मजदूर आज उत्तर प्रदेश में काम कर रहे हैं, जो पूरे देश का अट्ठारह परसेंट है। यानी पूरे देश में हम पहले स्थान पर आज मनरेगा में आ गए हैं। हमारे बाद Rajasthan, आंध्र प्रदेश, बंगाल, MadhyaPradesh, Bihar, तमिलनाडु, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और कर्नाटक है। उत्तर प्रदेश का अट्ठारह परसेंट अनस्किल्ड लेबर के एंगेजमेंट के आधार पर सबसे ज़्यादा जो है ऊंचा स्थान आया है। उत्तर प्रदेश में जो है अब तक टोटल मैंडेट्स क्रिएटेड जो है वो सात करोड़ तिरानवे लाख मैंडेज क्रिएटेड हैं। तो ये पूरी संख्या जो है बहुत बड़ी संख्या उत्तर प्रदेश में की गई है। और पहले Rajasthan हमसे अग्रणी था, अब हमने Rajasthan को भी ओवरटेक करके पूरे प्रदेश में, पूरे देश में पहला स्थान हासिल किया है और इसको हम आगे बढ़ाते रहेंगे। मुख्यमंत्री जी का आदेश है कि इसको और आगे दस लाख और जो है मैंडेज में इसमें बढ़ोतरी की जा सकती है और इतनी गुंजाइश है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने आज जो रिव्यू किया है उसमें ये भी निर्देशित किया है कि निर्माण कार्यों को भी और तेज किया जाए। लोक निर्माण विभाग में अब जो है प्रारंभ जो किए गए कार्य हैं वो तीन हजार तिरासी हैं और ये जो कार्य हैं ये चार हजार एक सौ पचहत्तर इकतालीस हजार सात सौ पचास करोड़ रुपए के कार्य हैं। इकतालीस हजार सात सौ पचास करोड़ forty one thousand seven hundred fifty crore के कार्य जो है पी डब्ल्यू डी विभाग में अब चल रहे हैं। कार्यों का कार्यरत जो श्रमिक हैं इकतालीस हजार चार सौ अड़सठ forty one thousand four hundred sixty eight हो गए हैं। मैंने मनरेगा के बारे में आपको बताया है। इसके साथ साथ अन्य विभागों में अगर देखें तो सी एन डी एस में कुल तीन सौ चौवन प्रोजेक्ट पर छह हजार पाँच सौ चौरासी श्रमिक अब कार्य कर रहे हैं। अमृत योजना में एक सौ अट्ठाईस योजना में तीन सौ तीन हजार सात सौ ग्यारह श्रमिक कार्य कर रहे हैं। हाउसिंग बोर्ड और डेवलपमेंट अथॉरिटीज में चार सौ चवालीस योजनाओं में नौ हजार नौ सौ सोलह लोग कार्य कर रहे हैं। तो आवास विभाग के क्षेत्र में नौ सौ छब्बीस प्रोजेक्ट्स में बीस हजार दो सौ ग्यारह से अधिक लोग जो है कार्य कर रहे हैं। मैं ये भी बताना चाहूँगा कि कल तक कुल मिलाकर सोलह सौ उनचास सिक्सटीन फोर्टी नाइन ट्रेन्स जो है प्रदेश में आ चुकी हैं। बाईस लाख छब्बीस हजार दो सौ चौवन लोग ट्रेन्स के माध्यम से आ चुके हैं। महाराष्ट्र से और कर्नाटक से एक ट्रेन आज आ रही है। अब तक चौदह ट्रेन हमारे प्रदेश से भट्टा श्रमिकों के लिए अन्य प्रदेश भेजी जा चुकी हैं।
तो आप यहाँ यूपी सरकार की प्रेस कॉन्फ्रेंस को सुन रहे थे। आपको बता दें उत्तर प्रदेश एक पहला राज्य ऐसा बन गया जहां पर तीस लाख से ज्यादा प्रवासी मजदूर अपने घर पहुंच चुके हैं और साथ ही साथ जो लोग मास्क नहीं पहनेंगे, लॉकडाउन।